दोस्तों एक गुड न्यूज है उन लोगों के लिए जिनको J.R.R. Tolkien की फैंटेसी वर्ल्ड मिडिल अर्थ बहुत ही पसंद है, और स्पेशली वो जिनको Peter Jackson की लॉर्ड ऑफ the rings और the Hobbit film series, क्योंकि भाई Peter Jackson वापस आ रहा है J.R.R. Tolkien की फैंटेसी वर्ल्ड मिडिल अर्थ पर एक नई फिल्म बनाने के लिए। चलो इस पर थोड़ी डिटेल में बात करते हैं कि सारा मामला क्या है और नया प्रोजेक्ट जो आ रहा है लॉर्ड ऑफ रिंग्स पर, इसका डायरेक्टर कौन है और ये फिल्म कब रिलीज होगी। सो Warner Bros Discovery के CEO David Zaslav ने कहा था इस थर्सडे को कि लॉर्ड ऑफ रिंग्स के एक प्रोजेक्ट के स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है और वेलिश एंड बोयंस इसके राइटर्स हैं जो पहले ही Lord of the Rings film series के राइटर्स थे, और उसके साथ होंगे फियोबी गिटन्स और आरटी पापा जॉर्जियो, क्योंकि ये दोनों the Lord of the Rings the War of Rohirrim जो एक एनिमेटेड फिल्म है तो ये उसके भी राइटर्स हैं। तो सोचो कि अगर इतने सारे राइटर्स एक स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं तो सोचो फिल्म की स्टोरी कैसी होगी। और अगर आप लॉर्ड ऑफ the rings और the Hobbit film के राइटर्स देखो तो उसमें भी कम से कम 4 राइटर्स हैं। भाई मैं यहाँ स्क्रीन प्ले राइटर्स की बात कर रहा हूँ, कुछ और मत समझ लेना। वेल अब मेन बात के फिल्म क्या होगी, इसकी स्टोरी क्या होगी, जो मैं बताने जा रहा हूँ आप उसको थोड़ा ध्यान से समझना। लॉर्ड ऑफ the rings और the Hobbit के राइट्स अभी वार्नर ब्रूस के पास हैं, तो उस पर यह फिल्म या सीरीज बना सकते हैं। बट लॉर्ड ऑफ रिंग्स से पहले हॉबिट है और उससे पहले की जो स्टोरी है या फिर इवेंट है वो सब के सब अभी अमेज़न स्टूडियो के पास राइट्स हैं, जिस पर वो जस्ट 5 सीजन की एक सीरीज बना सकता है जो कि बना रहा है ये रिंग्स ऑफ पावर। तो इससे आप समझ गए होंगे कि the Hobbit से पहले क्या हुआ था, मतलब इन सब की शुरुआत कहां से हुई थी, तो वो इस फिल्म में तो हमें नहीं दिखाएंगे। सो रूमर्स चल रहे हैं कि ये फिल्म होगी गोलम के कैरेक्टर पर, जो लॉर्ड ऑफ the rings और the Hobbit novel का मोस्ट फेमस कैरेक्टर है। और नाम बताया जा रहा है इस फिल्म का वो है Lord of the Rings the Hunt for Gollum. तो इससे ये अंदाजा होता है कि जब स्मीगल को रिंग मिलती है और वो गोलम में ट्रांसफर हो जाता है तो ये जितना भी टाइम ड्यूरेशन होता है और ये भी कि जितनी भी गोलम ने स्ट्रगल की होगी रिंग को प्रोटेक्ट करने में, और शायद बहुत से लोगों को मारा भी होगा रिंग की चाहत में, और किन किन पावरफुल बींग्स का सामना किया होगा, वो सब कुछ देखने को मिल सकता है इस फिल्म में। क्योंकि भाई Peter Jackson की फिल्म्स में ये सब जस्ट फ्लैशबैक में ही थोड़ा बहुत दिखाया जाता है या फिर बताया जाता है कि कैसे स्मीगल को रिंग मिलती है और उसकी चाहत में भाई वो खून भी कर देता है और वो गोलम में ट्रांसफर हो जाता है। तो अगर फिल्म का ये नाम है तो भाई फिल्म में यही चीज देखने को मिल सकती है। और बताया जा रहा है कि ये फिल्म हाई फैंटेसी और एडवेंचर होगी। वेल जब ये फिल्म आएगी तो देख ही लेंगे। नाउ अब बात करते हैं कि इस फिल्म के डायरेक्टर कौन है। सो अभी Andy Serkis का नाम बताया जा रहा है कि यही डायरेक्टर हैं इस फिल्म के, और ये वही एक्टर हैं जिन्होंने गोलम का कैरेक्टर प्ले किया था, मतलब कि उसको वॉइस ओवर इसने ही दी थी। तो एंडी ही इस फिल्म के डायरेक्टर हैं, बट इसका ये मतलब नहीं कि Peter Jackson इस फिल्म का हिस्सा नहीं है। तो भाई ऐसा नहीं है, Peter Jackson इस फिल्म का हिस्सा है, वो भी एज अ सेकंड डायरेक्टर, और इस फिल्म के जो प्रोड्यूसर हैं Peter Jackson है। वैसे Peter Jackson, Philippa Boyens, Fran Walsh ने खुद कहा है कि वो इस फिल्म की स्टोरी और डायरेक्शन को लेकर जरूर गाइड करेंगे। इसका मतलब है कि ये तीनों इस प्रोजेक्ट का हिस्सा हैं। तो अभी तक तो इसी पर बात चल रही है, बाकी फिल्म की कास्टिंग में कौन कौन होगा ये अभी अनाउंसमेंट नहीं की गई। जस्ट इस प्रोजेक्ट की स्टोरी पर अभी काम चल रहा है और मेन कैरेक्टर गोलम जो है उसका कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं एंडी, ये तो कंफर्म्ड है और यही डायरेक्टर हैं। और ये फिल्म रिलीज होगी 2026 में, मतलब कि 2 साल तक वेट करो। और इस साल आप the war of Rohirrim देख लेना, जो कि एक एनिमेटेड फिल्म है। वैसे वार्नर ब्रोस ने ये कहा है कि J.R.R. Tolkien की बुक्स पर और भी मूवीज बनाएगा, क्योंकि भाई डेविड ने खुद कहा है कि उनको पैसा बनाना है, तो यही रीजन है कि और भी प्रोजेक्ट बनाने का सोच रहे हैं। सो अभी तक तो ये दो कंफर्म्ड हैं, बाकी का पता नहीं है। तो भाई मैं तो इस फिल्म के लिए बहुत ही एक्साइटेड हूँ, क्योंकि भाई मुझे फैंटेसी वर्ल्ड मिडिल अर्थ बहुत ही पसंद है और इस पर मैंने कुछ वीडियोस भी बनाई हैं। और अगर इस पर और वीडियोस चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स करके जरूर बता देना कि किस किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, तो मैं उस पर वीडियो बना लूंगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें।